हेलो दोस्तों, मैं सी उत्तम मोदी स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का आज के हमारे इस नए वीडियो के अंदर। आज हम लोग बात करेंगे एमसीए के एक सर्कुलर के बारे में, जिसके अंदर AGM की लास्ट Due DATE को एक्सटेंड कर दिया गया है। देखते हैं इस वीडियो के अंदर कि क्या अब नई Due DATE बनती है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा ये वीडियो। दोस्तों, SEBI LODR रेगुलेशन 2015 के अकॉर्डिंग Top 100 companies को Financial Year एंड होने के जहां पाँच महीने के अंदर अपनी AGM करनी होती है, वहां पर पहले SEBI ने एक महीने की एक्सटेंशन उनको ऑलरेडी दे रखी थी और अब जब नया सर्कुलर एमसीए ने इशू किया है उसके अकॉर्डिंग अब इनको Financial Year एंड होने के नौ महीने के अंदर अंदर अपनी AGM को कंडक्ट करना होगा। एमसीए के सर्कुलर नंबर 18 बाई 2020 के अकॉर्डिंग जिन कंपनियों को अपनी AGM Financial Year एंड होने के छः महीने के अंदर करनी थी, जिनका Financial Year 31 मार्च 2020 को एंड हो रहा था, उनको अपनी AGM 30 सितंबर 2020 तक कंप्लीट करनी थी, बट अब उनको एक्सटेंशन देके उनकी Due DATE जो है वो 31 दिसंबर 2020 कर दी गई है। और सेकंड पॉइंट के अकॉर्डिंग जिन कंपनियों का Financial Year दिसंबर में एंड हो रहा था, उनको अपनी AGM जो है वो Financial Year एंड होने के छः महीने यानी कि 30 जून तक पूरी करनी थी, मगर उनको एक्सटेंशन देके उनकी Due DATE जो है वो थर्टी सितंबर कर दी गई है। SEBI रेगुलेशन 2015 और इस सर्कुलर के बाद में जो ड्यू डेट्स बनती है, इसको अगर समअप करें तो ये बनता है जिनका Financial Year 31 मार्च को एंड होता है उनको अब अपनी AGM 31 दिसंबर 2020 से पहले पहले करनी है, और जिनका Financial Year 31 दिसंबर को एंड होता है उनको अपनी AGM 30 सितंबर 2020 तक कंप्लीट करनी है। Thank you so much for watching this video. Subscribe.